Hi everyone, welcome back to Unexplored Literature. इस वीडियो के अंदर हम डिस्कस करेंगे Dharmveer Bharti का एक प्ले Andha Yug। तो लास्ट तक बने रहिएगा ताकि आप किसी भी पॉइंट को मिस ना करें। और ये वीडियो दो पार्ट में आने वाला है। दूसरे पार्ट में हम डिस्कस करेंगे about the author, critical analysis, themes etcetera. अब ज्यादा समय ना वेस्ट करते हुए करते हैं समरी को स्टार्ट। तो हमारा जो प्ले है वो स्टार्ट होता है इन्वोकेशन से। इन्वोकेशन का मतलब होता है कि जब भी कोई ड्रामा, थिएटर परफॉर्मेंस स्टार्ट होता है तो हम सभी भगवान को ऐसा प्रे करते हैं, उनकी ब्लेसिंग सीख करते हैं। तो यहाँ पे भी संस्कृत श्लोक्स को चैंट करके ये सारी चीजें की जा रही हैं। तो जो संस्कृत श्लोक है यहाँ पे वो ऐसे है, before narrating Jaya you should offer namaskara to Narayan, Nar Narayan. कि जया को नरेट करने से पहले, जया यहाँ पे है पुराण या फिर महाभारत, कि उसको नरेट करने से पहले हमें अपना जो आशीर्वाद है वो लेना चाहिए नारायण से। नारायण मतलब यूनिवर्स के लॉर्ड, और हमें सरस्वती माता को भी प्रणाम करना चाहिए। तो इस तरीके से यहाँ पे हम भगवान की ब्लेसिंग्स को लेते हैं कि हम ये थिएटर परफॉर्मेंस करने वाले हैं, प्लीज आप अपनी ब्लेसिंग्स दीजिए, अपना जो है कंसेंट दीजिए इस प्ले को स्टार्ट करने के लिए। फिर इन्वोकेशन के बाद आता है प्रोक्लेमेशन। प्रोक्लेमेशन का मतलब होता है एक डिक्लेरेशन या फिर एक ऑफिशियल तरीके से जब आप अनाउंसमेंट करते हैं। तो यहाँ पे क्या होता है, कोट्स पढ़े जाते हैं विष्णु पुराण से और उनके ट्रांसलेशन भी दिए जाते हैं लाइन बाय लाइन। तो यहाँ पे वो बात करते हैं कोलैप्स ऑफ धर्म की, कि जो धर्म है उसका विनाश हो रहा है और एक अब जो ऐसा टाइम आने वाला है, पहले वाला टाइम कैसे था जहाँ पे हर एक इंसान की, हर एक लिविंग बीइंग की रिस्पेक्ट की जाती थी और हमेशा you know एक दूसरे के गुड के लिए, एक दूसरे की गुडविल के लिए सोचा जाता था, पर अब कलयुग आने वाला है। तो ये सारी चीजें यहाँ पे बताई गई हैं। Tired of misrule people will hide in caves. तो ये बोलते हैं कि सारा जो मोरल रूल्स है, वर्शिप, अ, जो लोग करते थे वो सब बंद हो जाएगा और उससे परेशान होकर सारे लोग जो हैं वो गुफाओं में छिप जाएँगे। As if to emphasize the point, two dancers mime the physical movements of people in cave. और इस बात को दिखाने के लिए थिएटर पर फिर दिखाया जाता है कि दो लोग अपने डांस के जो स्टेप्स हैं उनसे दिखा रहे हैं कि कैसे क्या मूवमेंट होगा केव के अंदर लोगों का। तो इस तरीके से बताया गया है कि कैसे कलयुग आने वाला है, डार्क एज आने वाला है। तो in the last day of the war in Kurukshetra, in the dark age, everyone is depressed, confused, lost in the dark caverns of the soul. तो यहाँ पे जो ब्लाइंड एज है उसके सिम्टम्स दिखाए गए हैं कि कैसे अधर्म फैल गया है, सारी जगह सिर्फ हेट्रेड है, लोग एक दूसरे को देखना ऐसा, ऐसा पसंद नहीं करते, people are just jealous of each other. तो ये सारी चीजें दिखाई गई हैं कि भाई यहाँ पे जो कलयुग है वो आ चुका है। फिर स्टार्ट होता है एक्ट 1, द कौरवा किंगडम। तो यहाँ पे बताया गया है कि कैसे जो पांडव हैं और कौरव हैं उनके बीच लड़ाई कैसे स्टार्ट हुई, किस तरीके से पूरा जो एक इन्वायरमेंट बना जिसकी वजह से पूरा you know युद्ध लड़ा गया है इतना बड़ा। तो पूरे महाभारत के युद्ध की पूरी हिस्ट्री बताई गई है यहाँ पे कि कैसे क्या कंडीशंस बनी थी। तो जो नरेटर है वो दोनों साइड्स को ब्लेम करते हैं इस वॉर के कमेंसमेंट के लिए कि दोनों के साइड से जो कोड है ऑनर का वो ब्रोक हुआ, क्वालिफिकेशंस हैं जो, मतलब थोड़ा थोड़ा सा दोनों साइड से कुछ ना कुछ गलतियां हुई हैं जिसकी वजह से ये सारी चीजें हुई। ऐसा नहीं है कि सिर्फ पांडव या फिर सिर्फ कौरव ही जो है रिस्पॉन्सिबल थे इस चीज के लिए। यहाँ पे नेक्स्ट सीन में बताया गया है कि विदुर आते हैं और वो सुनना चाहते हैं संजय से, जो कि धृतराष्ट्र को, धृतराष्ट्र को बता रहे होते हैं कि भाई क्या चल रहा है बैटल फील्ड में। जो संजय है ना, उनके पास एक पावर है कि वो घर पे बैठे बैठे ही पूरा ऐसा बैटल फील्ड देख सकते हैं और वो बता रहे होते हैं क्योंकि जो धृतराष्ट्र थे वो ब्लाइंड थे, तो वो तो जा नहीं सकते थे वहां पे और वो इतने बूढ़े भी थे। तो संजय उनको बताते हैं वहां पे बैठ के कि भाई ये हो रहा है अभी वहां पे, ये सारा सीन चल रहा है, किसने किसको मार दिया, वहां पे क्या हो रहा है, every information is passed on to Dhritarashtra. यहाँ पे धृतराष्ट्र को थोड़ा डर भी लगता है कि क्या कुछ इसका रिजल्ट निकलेगा पूरी बैटल का, और विदुर वहां पे बोल देता है बिना किसी हेजिटेशन के कि देखो आपने ही नहीं माना था, आपने कौरव्स को वॉर के लिए जाने दिया, इवन आपने कृष्णा की भी बात नहीं मानी, तो अब ये तो सब होना ही था, इसका तो रिस्पॉन्सिबिलिटी आपको लेना पड़ेगा। बट धृतराष्ट्र बोलते हैं कि मैं इसका रिस्पॉन्सिबिलिटी नहीं ले सकता क्योंकि मैं तो ऐसा पैदा ही ब्लाइंड हुआ था, इसलिए मेरे पास तो अनलिमिटेड लव है अपने बच्चों के लिए और मैं ऐसा नहीं कर सकता। तो अपनी हेल्पलेसनेस दिखाते हैं और विजुअलाइज करते हैं कि कैसे जो भीम है उसने उनके बेटे दुशासन को मार दिया। तो यहाँ पे सारी चीजें बड़ी ही you know एक गोथिक से थीम में दिखाई गई हैं कि हमेशा यहाँ पे सारा एक वॉयलेंस का थीम, फिर एक बहुत डरावना भयानक सा सीन कि वहां पे जो भीम है वो उनका खून पी रहे हैं दुशासन का, फिर द्रौपदी के हेयर्स वहां पे वॉश हो रहे हैं। तो ये सारी चीजें बताते हैं। तो विदुर, अ, यहाँ पे बोलते हैं कि वो बड़ा ही ऐसा दुखी है इस चीज से, वो बहुत डरे हुए हैं बिकॉज उनको हर चीज से उनका विश्वास उठ गया है। तभी गांधारी आती है, उनको इंटरप्ट करती हैं बीच में। Gandhari is the wife of Dhritarashtra और वो बड़े ही गुस्सा है कृष्णा से। वो बोलती हैं कि ये जो कृष्णा है इन्होंने क्षत्रिय जो कोड ऑफ ऑनर है ना बैटल फील्ड में उसको तोड़ दिया है। मतलब कि जो भी एक हमारा कुछ कोड ऑफ कंडक्ट होते हैं कि भाई बैटल फील्ड में तुम्हें ये सब करना है, ये सब नहीं करना है, तो गांधारी बोलते हैं कि कृष्णा ने एक रूल तोड़ा है जो कि उनको बिल्कुल भी नहीं तोड़ना चाहिए था, वो न्यूट्रल होने चाहिए थे बैटल फील्ड में, but he is supporting the others और वो रूल ऑफ जो कंडक्ट है उसको भी तोड़ रहे हैं। यहाँ नरेटर बोलते हैं कि गांधारी सिर्फ अपने बच्चों के पर्सपेक्टिव से देख रही है, उसे अब लग रहा है कि कितना अधर्म हो रहा है, पर क्या उनको तब अधर्म नहीं दिखा था जब इनके जो बेटे हैं कौरव, उन्होंने पांडवों को इंद्रप्रस्थ देने से मना कर दिया था उनके तेरह साल के एग्जाइल के बाद। तो यहाँ पे ये क्वेश्चन उठाया गया है कि जो ये गांधारी है उनका लिमिटेड विजन है अपने बच्चों के लिए उनके लव के थ्रू। फिर यहाँ पे एक जो एस्ट्रोलॉजर है वो एंटर करते हैं इनके महल को, तो वहां पे वो प्रोफेसी करी थी उन्होंने। प्रोफेसी का मतलब होता है भविष्यवाणी कि भाई इस वॉर में तो दुर्योधन है जो वो जीतने वाले हैं, लेकिन अब उनकी प्रोफेसी तो फॉल्स हो गई है। तो यहाँ पे ये जो हमारे एस्ट्रोलॉजर हैं वो सोचते हैं कि अगर इंसान के अंदर पोटेंशियल होना तो वो अपनी डेस्टिनी को भी चेंज कर सकता है अगर वो अपनी ईगो को साइड में रखे तो। तो यहाँ पे फिर विदुर बोलते हैं दोबारा से कि जो धृतराष्ट्र हैं उनको रिस्पॉन्सिबिलिटी लेनी चाहिए अपनी खुद की सफरिंग्स की, लेकिन गांधारी सिर्फ अपनी ही एक चीज पे टिकी हुई है कि जीतेगा तो दुर्योधन ही, अदरवाइज कोई और नहीं जीत सकता। तो यहाँ पे वो कुछ कॉइन्स देती है उस टेस-, अ, उस एस्ट्रोलॉजर को और फिर वो स्टेज से एग्जिट कर जाते हैं। तो जैसे ये लोग स्टेज से एग्जिट करते हैं, कॉरस आता है ऐसा गाना गाने के लिए। कॉरस होता है ग्रुप ऑफ पीपल जो बीच बीच में अपनी सिंगिंग के थ्रू सारे सीन को समझाते हैं। तो ये लोग यहाँ पे अपनी सिंगिंग के थ्रू बताते हैं कि जो पूरा, अ, सिटी है उसके ऊपर कैसे अधर्म का साया छाया हुआ है। यहाँ पे जो प्ले राइट है हमारे, उन्होंने बहुत सारे मेटाफर्स और सिमिलीज का यूज किया है ये दिखाने के लिए कि कितना ज्यादा डार्क ये पूरा फेस चल रहा है। इसी तरीके से ग्रीक थिएटर में भी होता है, वहां पे उसी तरीके के जो सारे सिंबल्स और थीम्स हैं उनका यूज किया है हमारे प्ले राइट ने भी। फिर आता है सेकेंड एक्ट जिसका नाम है the making of a beast. तो जब ये कॉरस गा रहा होता है वहां पे संजय प्रेजेंट नहीं है। तो संजय बाद में सोच रहे होते हैं कि मैं किस तरीके से बताऊं धृतराष्ट्र को कि उनके जो बेटे हैं वो हार चुके हैं, कौरव हार चुके हैं बैटल में, और मैं किस तरीके से सारी न्यूज को उन तक पहुंचाऊं। तो वो इसी डिलेमा में होते हैं। तभी उनको मिलते हैं एक सोल्जर जो कि उनकी साइड से लड़ रहे होते हैं, उनका नाम है कृतवर्मा। वो बताते हैं कि कितनी मुश्किल से वो भी बच के यहाँ पे आए हैं। तो जो मेजर सीन्स हैं महाभारत के वो नहीं बताए गए हैं हमारे स्टेज के ऊपर, उनको डिफरेंट डिफरेंट कैरेक्टर्स के थ्रू डिस्क्राइब किया गया है, क्योंकि हर एक सीन को आप वहां पे डिपिक्ट नहीं कर सकते। तो ये डिफरेंट मेथड है चीजों को प्रेजेंट करने का। जब आप कॉन्वर्सेशन के थ्रू सारे सीन्स को बताते हैं कि ये हो गया वहां पे, उसने उसको मार दिया, यहाँ पे ये मेजर सीन हुआ था, तो this kind of things are used here. फिर हमें बताया जाता है कि जो कौरव आर्मी है उसमें से सिर्फ तीन ही लोग बचे हैं। एक है कृतवर्मा, दूसरे हैं कृपाचार्य और तीसरे हैं अश्वत्थामा। तो ये जो तीन लोग बचे हैं उनमें से फिर अश्वत्थामा के जो, अ, सीन है उनके ऊपर लाइट डाला जाता है कि कितना दुखी बैठे हैं अश्वत्थामा और वो अपने जो फादर की डेथ है, गुरु द्रोणाचार्य की डेथ है, उसका बदला लेना चाहते हैं। तो जब भीष्म की ऐसा डेथ हो गई थी tenth day of the war में, तो जो द्रोणाचार्य थे उन्होंने लीड करा था कौरव आर्मी को। अब पांडव्स को पता था कि जो द्रोणाचार्य हैं उनको हराना इज नेक्स्ट टू इम्पॉसिबल। तो उन्होंने कृष्णा की एडवाइस लिया कि हम क्या करते हैं, इनको जो है वो न्यूज फैला देते हैं कि भाई जो अश्वत्थामा है उनकी मृत्यु हो गई है। तो जो भीम है उन्होंने एक एलिफेंट को मार दिया था जिसका नाम था अश्वत्थामा। युधिष्ठिर ने अनाउंस कर दिया कि अश्वत्थामा की मौत हो गई है बैटलफील्ड में। तो जो द्रोणाचार्य है उनको काफी दुख हुआ इससे, and he went to Yudhishthira कि मैं उनसे पूछता हूँ, ये कभी झूठ नहीं बोलते हैं, ये बताएंगे कि हुई है या नहीं हुई है। तो युधिष्ठिर ने उनसे पूछा, जब वो उनसे पूछ रहे थे द्रोणाचार्य कि क्या, अ, जो अश्वत्थामा है उनकी मौत हो गई है, तो युधिष्ठिर बोलते हैं मैन और द बीस्ट, कि आदमी या फिर तुम एनिमल की बात कर रहे हो। तो अब इतना ज्यादा उनको सुनाई नहीं दी वो बात और वो जाके बैठ गए द्रोणाचार्य ये मानकर कि जो उनका बेटा है अश्वत्थामा उसकी मौत हो गई है। तभी जो धृष्टद्युम्न है द्रौपदी के ब्रदर, उन्होंने अपने चैरिट से उतर गए एकदम और उनकी गर्दन को चॉप ऑफ कर दिया।
तो यहाँ पे फिर मोरल कोड ऑफ कंडक्ट की बात की गई है कि कैसे वॉर के टाइम पे क्या-क्या कंडक्ट होना चाहिए, कि एक वॉरियर को कभी भी दूसरे आदमी पर अटैक नहीं करना चाहिए जब वो मेडिटेटिंग स्टेज पे हो। और ये वन ऑफ द ऐसे एक ब्रोकन इंस्टेंस है जहाँ पे जो कोड ऑफ कंडक्ट है उसको ब्रोक किया गया। तो यहाँ पे फिर जो अश्वत्थामा है वो बहुत ज्यादा गुस्सा है युधिष्ठिर को लेके कि उन्होंने जो ट्रुथ है उसको आधा बताया। जिस तरीके से गांधारी एक्यूज कर रही थी कृष्णा को ये पूरा वॉरियर कोड को वॉलेट करने के लिए, उसी तरीके से अश्वत्थामा भी अपने सारे पर्सपेक्टिव को लेके बहुत ही नैरो तरीके से सोच रहे हैं। वो नहीं सोच रहे पूरा लार्जर मोरल इशू के बारे में, बल्कि वो सिर्फ ये सोचते हैं कि उनके पिता की डेथ हुई just because of that half truth. तो वो इस बारे में सोचते हैं। And then what happens is कि जो संजय है वो इन्फॉर्म करते हैं कि जो दुर्योधन है वो एक लेक के फ्लोर के नीचे छुपा हुआ है। ये सारे उसको मिलने जाते हैं। बाद में वहां पे वो वही सेम एस्ट्रोलॉजर आता है और वो बताता है कि किस तरीके से जो फ्यूचर है वो फिक्स नहीं होता, उसको प्रेडिक्ट किया जा सकता है, but still future can change. तो यहाँ पे कृष्णा है जो स्टेज पे नहीं आते, बल-, अ, बल्कि जो उनकी टीचिंग्स हैं उनके थ्रू उनके प्रेजेंस को दिखाया गया है कि कैसे हमेशा एक आदमी के पास चॉइस होता है मॉरल होने का और इमोरल होने का। तो यहाँ पे अश्वत्थामा डिसाइड कर लेता है कि जिस बीस्ट की वहां पे बात की गई थी बैटल फील्ड में, अब मैं वो बीस्ट ही बन के दिखाऊंगा। तो यहाँ पे ये सारी चीजें चल रही होती है। देन इज कि जो एस्ट्रोलॉजर है वो बोलता है कि ऐसा कुछ नहीं है कि अगर मैंने बोल दिया दुर्योधन जीतेगा और वो नहीं जीता, अभी भी चांसेस हैं कि Duryodhan can win this battle. अगर वो डिसाइड कर ले कि वो राइटफुल शेयर दे देगा पांडव्स को, तो वो राइटसनेस की बात की गई है कि इंसान कितना सही तरीके से सोचता है, क्या कुछ इमोरल थिंग्स हैं and what are the moral aspects of it. यहाँ पे ये सब चल ही रहा होता है कि तभी अश्वत्थामा को गुस्सा आ जाता है और वो उस एस्ट्रोलॉजर को ऐसे स्टेज से ड्रैग करता है, खींच लेता है और उसको मार देता है। तभी फिर वहां पे आते हैं कृतवर्मा और कृपाचार्य, जो कि उसकी हेल्प करते हैं उसको ड्रैग करने में। तो अश्वत्थामा यहाँ पे थोड़ा सा रिग्रेट में भी होता है कि यार क्यों ही मारा, तो कृपाचार्य उसको बोलता है कि यू शुड स्लीप नाउ। तो कृतवर्मा वहां पे थोड़ा सा अपना दुख भी जाहिर करता है कि यार तुम्हें इस गरीब से लाचार से आदमी को नहीं मारना चाहिए था। और वो उनको ये भी बताता है कि किस तरीके से जो द्रोणाचार्य है उनको भी डिसीटफुल तरीके से मारा गया और कौरव्स ने भी गलत किया अर्जुन के बेटे को मारकर। तो दोनों तरीके का जो इनजस्टिस है दोनों साइड से, उसको जो कृपाचार्य हैं वो रिमाइंड कराते हैं। Now coming on to act 3, the half truth of Ashwatthama. यहाँ पे नरेटर बताते हैं कि जब संजय ने लास्ट सीन का डिस्क्रिप्शन दिया, सारे जो भी हस्तिनापुर के लोग थे उनके ऊपर उसका क्या इम्पैक्ट पड़ा, तो ये बताते हैं कि सारी तरफ बिल्कुल दुख का माहौल था। धृतराष्ट्र भी काफी वुंडेड सा फील कर रहे थे उनके डिफीटेड सोल्जर्स को देखकर। और तभी वहां पे एक म्यूट सोल्जर आते हैं, उनकी जो टंग है उसको काट दिया गया था। तो यहाँ पे ये भी दिखाया गया कि कैसे ऐसे नेमलेस लोगों ने सफर किया बिकॉज ऑफ दिस वॉर। और यहाँ पे फिर एक गार्ड के बारे में बताया गया है कि वो एक न्यूज लेके आता है कि एनिमी सोल्जर की तरफ से एक आदमी आया है, हमारी सिटी में एंटर करा है और वो एक जादूगर है, वो कोई भी शेप ले सकता है। फिर हमें पता चलता है कि जो एनिमी शोल्डर है उसका नाम है युयुत्सु। वो धृतराष्ट्र का बेटा था एक स्लेव गर्ल से।
और एक पूरे जो वॉर का सिनेरियो था उसमें वो पांडव्स की साइड से लड़ा था। वॉर खत्म होने के बाद वो आया है अपने घर पे और विदुर उसको ग्रीट करते हैं कि भाई okay like you are not to be you know in guilt, आपका कोई भी ऐसा वो नहीं होना चाहिए, आपको गिल्ट में नहीं होना चाहिए बिकॉज आप धर्म के लिए लड़े हैं। तो ये भी इस बात को क्वेश्चन ही कर रहा होता है कि क्या मुझे धृतराष्ट्र और गांधारी एक्सेप्ट करेंगे, क्या वो कुछ बोलेंगे। तो ये सारी चीजें चल रही होती हैं। तभी जो वो शोल्डर था, म्यूट शोल्डर, वो पानी मांग रहा होता है तो उसको ये पानी देता है युयुत्सु। तो यहाँ पे हमें पता चलता है कि ये सेम आदमी है युयुत्सु जिसने उस सोल्जर को ऐसा पूरा इस हालत में करा था। तो यहाँ पे पूरा वॉर के सिनेरियो को दिखाया गया है। अभी जो कृपाचार्य हैं वो सबको सिग्नल करते हैं कि be silent because Balram and Krishna are coming. तो लॉर्ड बलराम एंड कृष्णा आते हैं। तो जो बलराम है वी ऑल नो वो कृष्णा के एल्डर ब्रदर हैं। तो यहाँ पे वो बड़े डिस्टर्ब थे इस फैमिली की लड़ाई से और वो बोलते हैं कि यार मुझे न्यूट्रल रहना है इस वॉर में because I can not be the part of a dharma. तो यहाँ पे वो स्कोल्ड भी करते हैं कृष्णा को, आप इतने समझदार होते हुए ऐसे भीम का साथ कैसे दे सकते हैं, वो तो अधर्म कर रहा है। तो इस तरीके से अधर्म और धर्म की बातें की जाती हैं बलराम और कृष्णा जी के द्वारा। और वो ऐसे बात करते हैं कि how we can be on the side of other, जो कि मतलब वो भी अधर्म कर रहे हैं, दूसरे वाले भी अधर्म कर रहे हैं। तो यहाँ पर राइट कौन है वो क्वेश्चन उठाया जाता है। फिर आता है इंटरल्यूड। तो जो एस्ट्रोलॉजर था जिसको अश्वत्थामा ने मार दिया था वो एज अ स्पेक्टेटर आता है यहाँ पे एंड ये इंडिकेट किया जाता है कि किस तरीके से सारी चीजें चल रही हैं, डार्क एज का एंट्रेंस हो गया है, डार्क एज स्टार्ट हो गई है। तो यहाँ पे जो हमारे वो जो एस्ट्रोलॉजर हैं वो एक्सप्लेन करते हैं कि ये इंटरल्यूड कोई पोज नहीं है नैरेटिव के अंदर, बल्कि इसके पास पावर है कि ये टाइम को स्टैंड स्टिल कर सके, मतलब कि ये रोक सके टाइम को और इनर कॉन्ट्राडिक्शन समझा सके सारे कैरेक्टर्स के मन की, चाहे फिर वो युयुत्सु हो, विदुर हो या फिर संजय हो। तो इसी तरीके से उनके इंटरनल जो कॉन्ट्राडिक्शन उनको दिखाया गया है। इसके कॉन्ट्राडिक्ट में दिखाया गया है कि कैसे कृष्णा का प्रेजेंस है स्टेज पे। तो उनका जो एक पीको, पीकॉक फेदर है, मोर पंख है, वो स्टेज पे ऐसे फ्लोट कर रहा है। तो यहाँ पे ये प्रेजेंट करता है, ये शो करता है कि जो कृष्णा है वो हस्तिनापुर की तरफ आ रहे हैं। तो बहुत सारे सिंबल्स का, इमेजिनेटिव टूल्स का यूज किया गया है सारी चीजों को प्रेजेंट करने के लिए। फिर आता है एक्ट फोर, जहाँ पे गांधारी के कर्ज को दिखाया गया है। तो यहाँ पे एंट्रेंस पे है एक जायंट सी फिगर जो कि है शंकर। तो यहाँ पे वो बताते हैं कि कैसे जो अश्वत्थामा है वो उनको अटैक करता है, लेकिन लेटर वो उनसे माफी मांगता है कि आई एम रियली सॉरी और वो उनकी ब्लेसिंग्स को सीक करता है। तो यहाँ पे जो एक जो डिवाइन एंटिटी का प्रेजेंस है वो बड़ा सिग्निफिकेंस है। जो शंकर भगवान है उन्होंने, अ, लाइक ही हिमसेल्फ प्रोवाइडेड अ स्वॉर्ड, जो एक तलवार था वो प्रोवाइड करा था अश्वत्थामा को ताकि वो अपने एनिमीज से लड़ सके। फिर दिखाया गया कि जो दोनों पांडव्स और कौरव्स हैं उन दोनों ने ही एथिकल कोड ऑफ कंडक्ट को ऐसे तोड़ा है, इसलिए दोनों को ही सफर करना पड़ेगा कॉन्सिक्वेंसेस को। अब जो नैरेटिव है उसको पिकअप करते हैं संजय, मतलब वो स्टार्ट करते हैं बताना। वो गांधारी को बताते हैं कि कैसे अश्वत्थामा ने एंटर करा था पांडव्स के कैंप में और धृष्टद्युम्न को मारा था। Then, uh, ही ऑल्सो किल्ड शिखंडी, सतनाइक, तो इन सारे लोगों को इसने मारा था और द्रौपदी के पाँचों बच्चों को भी इसने मार दिया था, ये सोचकर कि ये सारे पांडव हैं। लेकिन जो पांडव हैं उनको एक्चुअली कृष्णा किसी सेफ प्लेस पे ले जा चुके थे एक नाइट पहले ही। तो यहाँ पे ये सारे सीन दिखाए गए हैं कि किस तरीके से दोनों साइड से जो पूरा एक एथिकल कोड ऑफ कंडक्ट होता है वॉर का, वो तोड़ा जा रहा है। यहाँ पे गांधारी सोचती है कि अश्वत्थामा ने बहुत गलत किया है, तो अब कृष्णा तो इसको नहीं छोड़ने वाले हैं। देन उसके पास एक ब्लेसिंग होती है गांधारी के पास कि वो किसी भी रूप को ऐसा बदल सकती है, अपने रूप को बदल के कुछ भी बन सकती है वो। ये उसका जो कमिटमेंट था उसके पति के लिए, उसकी वजह से उसे ये ब्लेसिंग्स मिली थी। तो यहाँ पे वो डिसाइड करती है कि वो अपने बेटे को देखेगी एक बार बैटल फील्ड में जाके। तो यहाँ पे फिर न्यूज आती है कि दुर्योधन की डेथ हो चुकी है, वॉर खत्म हो चुका है। इसी के साथ जो संजय की विजनरी पावर्स थी वो भी चली गई हैं। तो यहाँ पे जो विदुर है वो गांधारी को बोलते हैं कि आपकी ड्यूटी बनती है कि वो अपने बच्चों का सबका अंतिम संस्कार करें। ये जो पूरा एक्ट था उसमें हमें ये देखने को मिलता है कि यहाँ तक भगवान को भी नहीं छोड़ा गया है इस पूरे कॉन्सेप्ट से, गुड और बैड के। तो कर्मा का जो थियोरी है वो दिखाया गया है। कृष्णा ने पूरा मेजर रोल प्ले किया डिस्ट्रक्शन में कौरवास के, और उन्होंने जो गांधारी है उनको भी काफी पेन दिया है। तो वो यहाँ पे सोचते हैं कि हाँ पाप तो मैंने भी किया है। तो ये सारा जो भी हमारा अंडरस्टैंडिंग है वो डेवलप होता है कोरस की सिंगिंग से, जो कि सारे सीन को अनफोल्ड करते हैं हमारे सामने। Then is act number 5, victory in a series of suicide. तो यहाँ पे क्या होता है कि कौरव्स हैं जो वो हार जाते हैं, मर जाते हैं, और जो बाकी लोग थे पांडव्स वो जीतते तो हैं पर उनके अंदर एक सेंस ऑफ गिल्ट होता है। जो भीम होता है उसने दुर्योधन को मारा था तो उसके अंदर कंपेशन नहीं है, और वो टोंट भी करता है धृतराष्ट्र और गांधारी को। तो यहाँ पे ये लोग जीत तो गए थे Pandavas, but still they were not happy कि हमने अपने सिब-, जो वो हैं कजन्स हैं उनको मार दिया है। तो वो सारी चीजें चल रही होती हैं, and they also started like killing themselves या फिर कहें दे स्टार्टेड कमिटिंग सुसाइड्स। तो यहाँ पे फिर युधिष्ठिर के थ्रू में पता चलता है कि किस तरीके से जो गांधारी है उन्होंने कर्ज किया था कृष्णा को कि उनका डेथ भी नियर है। Then we are like told कि जो गांधारी और कुंती है वो तो 15 साल के लिए चली जाती, 15 साल के बाद चली जाती हैं फॉरेस्ट में, और वहीं पे उनका डेथ होता है। फिर कृष्णा की भी डेथ होती है 36 ईयर्स के बाद ऐसा वॉर के। एंड लाइक सारे जो लोग थे main main they all died in this act. फिर लास्ट में आता है epilogue, death of the lord. तो यहाँ पे जब सारा चीजें हो चुका था तो कॉरस है जो वो गाना गाता है and they all praise Lord Krishna. तो तभी वहाँ पे अश्वत्थामा आते हैं और वो एक्यूज करते हैं कॉरस को कि लॉर्ड कृष्णा ने तो इतना गलत किया, स्टिल आप उनको प्रेज कर रहे हैं और मेरी कोई गलती भी नहीं थी, but still I am like condemn to suffer. तो ये सारा यहाँ पे, अ, जो है वो कॉन्ट्रास्ट दिखाया गया है। फिर संजय आते हैं अपनी पैरालाइज्ड बॉडी के साथ, कृष्णा की तरफ वो जा, जाते हैं और वो देखते हैं जारा को, द हंटर।
And takes aim and try to stop him, but वो उसको स्टॉप नहीं कर पाते। एंड वी आर टोल्ड कि जो कृष्णा है उनका डेथ होता है, अ, गुजरात के जो कोस्ट है वहां पे। फिर हमें पता लगता है कि ज़ारा जो कि हंटर है यहाँ पे, वो एक्चुअल में वो वही एस्ट्रोलॉजर हैं जिसको अश्वत्थामा ने मारा था, लेकिन क्योंकि गांधारी ने प्रोफेसी करा था, उनको कर्ज दिया था कि भाई जो अश्वत्थामा है उनके थ्रू ही मौत होगी कृष्णा की, तो वो सारा वो बदला पूरा करने के लिए लॉर्ड कृष्णा उस एस्ट्रोलॉजर को ट्रांसफॉर्म कर देते हैं एक हंटर में, ताकि वो उसको मार सकें और वो सारा कर्ज पूरा हो सके। तो लॉर्ड कृष्णा ने ये सब प्लान किया था और उनके लास्ट वर्ड्स भी फिर हमें देखने को मिलते हैं जो कि बात करते हैं मॉरल और राइटियस पाथ की। कॉरस अपनी सिंगिंग के थ्रू बताता है कि डार्क एज अब अर्थ पे आ चुकी है और हर जगह अधर्म फैल गया है, वो पहले वाली बात नहीं रही, राइचियसनेस की, ड्यूटीज की, मॉरल्स की, एथिक्स की। Now it's Kalyug. All right, so this was all about this play. I hope आपको समझ आया होगा, काफी लंबा ये वीडियो हो गया। So I want you people to give your feedbacks, जो भी आप कमेंट्स में लिखना चाहें, you people can write about the video. All right, so I will meet you the next video. Till then take care, stay happy, stay healthy, and I will also upload the second part जिसमें हम author and everything related to this play will be covered.